पार्ठ दस इदगा लेक्चर टू दोड़े जा ग्रहे हैं उन्हें क्या खबर की चैधरी आज आखें बदल लें तो ये सारी इद मुहरम खो जाए उनकी अपनी जेबों में तो कुबेर का धान भरा हुआ है बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश होकर फिर रख लेते हैं महमूद गिनता है एक दो दस बारह उसके पास बारह पैसे हैं मोसिन के पास एक दो तीन आठ नो पंद्रह पैसे हैं इनहीं अंगिनती पैसों में अंगिनत चीजें लाएंगे खिलोने मिठाईयां बिगुल गेंद और न जाने क्या क्या आर सबसे ज्यादा प्रसन है हामिद व चार पाँच साल का गरीब सूरत दूबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्ष खैजें की भेट खो गया और मा न जाने क्यूं पीली खोती खोती एक दिन मर गई किसी को पता न चला क्या बीमारी है कहती भी तो कौन सुनने वाला था दिल पर जो कुछ बीटती थी व दिल में खी सहती थी और जब न सहा गया तो संसार से विदा खो गई अब हामिद अपनी बूरी दादी अमीना की गोड में सोता है और उतना खी प्रसन है उसके अबाजान रुपिय कमाने गए हैं बहुत सी थैलियां लेकर आएंगे अमी जान अल्ला मियां के घर से उसके लिए बड़ी बड़ी चीजें लाने गई है इसलिए हामिद प्रसन है और फिर बच्चों की आश्या उनकी कल्पना तो राई का पर्वत बना लेती है हामिद के पाउव में जूते नहीं हैं सिर पर एक पुरानी धूरानी टोपी थै जिसका गोट काला पर गया थै फिर भी व प्रसन थै अब उसके अबाजान थैलियां और अमी जान नियामतें लेकर आएंगी तो व दिल के अर्मान निकाल लेगा तब देखेगा महमूद मोसिन नूरे और सम्मी कहां से उतने पैसे निकालेंगे अभागिन अमीना अपनी कोटरी में बैठी रो रही थै आज ईद का दिन और उसके घर में दाना नहीं आज आबिद खोता तो क्या इसी तरह इद आती और चली जाती। इस अंदकार और निराशा में व डूबी जा रही थी किसने बुलाया था इस निगोडी इद को इस घर में उसका काम नहीं है लेकिन हामिद उसे किसी के मरने जीने से क्या मतलब उसके अंदर प्रकाश है बाहर आश्या विपत्ती अपना सारा दल बल लेकर आए हामिद की आनंद भरी चित्वन उसका विधुआंस कर देगी हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तूम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आउंगा बिलकुल न डरना अमीना का दिल कचोट रहा है गाउं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद के बाप अमीना के सिवा और कौन है उसे कैसे अकेले मेले जाने दे उसी भीड भार में इस कहानी का अगला पार जल्द ही आएगा तो आपको अगला पार देखने के लिए हमारे जैनल पर सस्काइबर कर बेल आगर को प्रेस करना होगा